देखो मैंने देखा है ये एक सपना, फूलों के शहर में हो घर अपना। तो शायद ये तो पॉसिबल ना हो कि फूलों के शहर में अपना घर हो, लेकिन अपने घर में हम फूलों की बगिया ज़रूर बना सकते हैं। और इस खूबसूरत सी बगिया में आप गा सकते हैं, गुनगुना रही है भंवरे खिल रही है कली कली। और सुंदर सी बटरफ्लाई, प्यारी सी चहकने वाली चिड़िया, ना जाने इन फूलों के साथ साथ आपको प्रकृति के कौन कौन से नज़ारे देखने को मिलते हैं। लेकिन हाँ भाई, इस बगिया को तैयार करने के लिए हमारे मन में एक चाह होनी चाहिए, एक जुनून होना चाहिए। और कहते हैं ना, जुनून हो तो बस हर असंभव भी संभव हो जाता है। और gardening जो है वो एक्सपेरिमेंट और एक्सपीरियंस का दूसरा नाम है। नए नए एक्सपीरियंस मिलते हैं नए नए हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, तभी जाके हम सफल होते हैं। और gardening हमें पेशेंस का पाठ पढ़ाती है, हमारी क्यूरियोसिटी को बढ़ाती है। और आपको पता है, बस मन में एक इच्छा होनी चाहिए और ज़्यादा तामझाम की हमें ज़रूरत नहीं होती कि हाँ हमें बड़ी सी नर्सरी में जाना है, वहाँ से प्लांट्स ख़रीदने हैं, फिर बड़े बड़े हमें खाद के पैकेट लेके आने हैं, उनको यूज़ करना है। बिल्कुल नहीं। मैंने जो अपना छोटा सा बगीचा तैयार किया है, उसमें खाली जो मेरे घर का वेस्ट होता है उसी को मैं यूज़ करती हूँ और वो ही एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ आज बांट रही हूँ। तो भाई आपके घर में केले तो सभी खाते होंगे, केले का छिलका फेंकने की चीज़ नहीं है, ये तो पौधों की खुराक है, जिसमें पौधों की ज़रूरत के हिसाब से हर वो चीज़ है जो उनकी ग्रोथ के लिए अच्छी होती है। तो केले का छिलका छोटे छोटे पीसेस में हमें काटना है और पानी में डिप करना है एक दिन के लिए। इसी तरह से मैंने ये खाया खरबूजा और साथ में बनाई पेठे की सब्जी, तो उसके छिलकों को भी फिर छोटे छोटे पीसेस में कट किया और थोड़ा गुनगुना पानी डाला क्योंकि ये छिलके काफ़ी हार्ड थे। अब गर्मी का सीज़न आ गया है, प्याज तो हर कोई खाता है, तो भाई उसके छिलकों को भी फेंकना नहीं है हमें। प्याज के छिलकों को लीजिए और एक बाउल में डाल के ऊपर से पानी डाल के फिर इसे एक दिन के लिए रख दीजिए। तो ये देखिए हमारे सारे वेस्ट थे ना किचन के, हम क्या करते, कूड़े में फेंक देते और किसी काम के नहीं होते, ये कचरे में चले जाते। इससे अच्छा है हमने पौधों की ग्रोथ के लिए, पौधों के पोषण के लिए हमने ये Liquidfertilizer फ्री में तैयार कर लिया, जिसमें ढेर सारे पोषक तत्व हैं, कैल्शियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस और भी ना जाने कितने मिनरल्स और विटामिन्स हैं, जो पौधों की ग्रोथ तो करेगी ही करेगी। जिन पौधों में, फूलों वाले पौधों में कलियां नहीं आती, उनमें कलियां बनने लग जाएगी, फूलों की भरमार होगी। और ये जो तरीका है मेरा सारा अपनाया हुआ है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ।
तो हमने जो ये लिक्विड तैयार किया है, इसमें हमें दुगना पानी डालना है, उसके बाद हमें यूज़ करना है। मैंने सारे छिलकों को अच्छे से छान लिया है और हाँ, ये जो हमारे छिलके हमने छान लिए ना, ये भी वेस्ट नहीं है। कहते हैं ना, कुदरत से जो भी चीज़ हमें मिलती है वो कभी वेस्ट नहीं जाती, तो कुछ भी वेस्ट नहीं है इसमें। इसका भी मैं बताती हूँ कि हमें क्या करना है। तो अभी सारे पानी को मैंने अच्छे से पहले गुड़ाई कर लेंगे, उसके बाद हमें ये Liquidfertilizer अपने पौधों में दे देना है। इस फर्टिलाइज़र को आप फूलों वाले में, फलों वाले में और सब्जी वाले हर पौधे में डाल सकते हैं, कुछ भी इसका नुकसान नहीं है। अब देखिए, ये जो हमारे छिलके बच गए थे, इनको मैंने पहले मिट्टी डाली एक डब्बे में, उसके बाद इन सारे छिलकों को हम इस डब्बे के अंदर डाल देंगे। हमारे जो हार्ड वाले छिलके थे उनका पानी हमने निकाल लिया है। ये छिलके मतलब गलने में थोड़ा टाइम लगते हैं, इसलिए इनके अंदर अगर हम गुनगुना या फिर थोड़ा हॉट वाटर डालें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि मिट्टी में दबाने के बाद ये आसानी से खाद बन जाए। अब इन सारे छिलकों को मैं इसके अंदर डाल दूँगी और ऊपर से फिर इसे मिट्टी से कवर कर दूँगी और ये प्रोसेस चल, चल चलती रहेगी, यानी रिपीट होती रहेगी। नेक्स्ट टाइम आप इसी तरह से करेंगे। तो देखिए, इस तरह से हमें डबल फ़ायदा हो गया। हमारा liquidfertilizer तो बना ही बना, साथ में हमारा कंपोस्ट भी बनके तैयार हो चुका है। और हाँ, एक बात का ध्यान रखेंगे, इसका मतलब ये नहीं है कि आप डेली एक ही पौधे में बार-बार इस खाद को देते रहें। हफ्ते में दो बार इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं हम। और हाँ, खाद बनती रहेगी और पौधों के उसमें।
इसी तरह से अब।